तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar का एक छोटा सा लेकिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं और काफ़ी ये इम्पॉर्टेंट है, मैं आप लोगों को पहले ही बता दे रही हूँ। इस टॉपिक से ढेर सारे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे गए हैं। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है तो आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा कर देखिए, इस टॉपिक से आप लोगों को ढेर सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये जो टॉपिक है इसका नाम है azdad, यानी कि Alfaz का azdad आप लोग सीखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं और समझने वाले हैं। Alfaz तो आप लोग जानते हैं, लफ्ज़ का जमा यानी कि बहुवचन है। लफ्ज़ का मतलब होता है शब्द, वर्ड, और लफ्ज़ का जमा प्लूरल क्या है, बहुवचन Alfaz. Alfaz का मतलब ढेर सारे शब्द, ढेर सारे वर्ड्स, ठीक है। अब ये जो azdad है इसको इंग्लिश में कहा जाता है एंटोनिम और हिंदी में कहा जाता है विपरीतार्थक शब्द। आप लोग इंग्लिश में याद किए होंगे, an antonym is a word that means opposite of another word, यानी कि वे शब्द जो एक दूसरे के अपोजिट हो, विपरीत हो, उस तरह के शब्द को कहा जाता है हिंदी में विपरीतार्थक शब्द और इंग्लिश में एंटोनिम। और उर्दू में उसी को क्या कहते हैं हम लोग, azdad यानी कि ज़िद कहते हैं। ज़िद का जमा बहुवचन है azdad, मतलब ज़िद का मतलब एक अपोजिट वर्ड और azdad का मतलब हो गया ढेर सारे अपोजिट वर्ड, ढेर सारे विपरीत अर्थ रखने वाले शब्द, ठीक है। जैसे कि आसमान का ज़िद क्या होगा, आसमान का उल्टा ज़मीन, तो आसमान का ज़िद हो गया ज़मीन। उसी तरीके से मैं पूछी कि दिन का ज़िद क्या होगा, यानी कि दिन का उल्टा शब्द क्या होगा, तो आप लोग कहेंगे रात। सच का उल्टा तो झूठ, गर्म का उल्टा तो ठंडा। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या इतना आसान एग्ज़ाम में पूछा जाता है, मतलब Alfaz और azdad से इतना आसान क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछा जाता है। अगर इतना आसान पूछा जाता है तो हम लोग धड़ाधड़ बनाकर चले आएंगे, लेकिन आप लोग टेंशन फ्री रहिए, इतना आसान नहीं पूछा जाता है। देखिए मैं यहाँ पर ढेर सारे Alfaz को लिख दी हूँ और जब ढेर सारे Alfaz है तो उसके azdad भी तो ढेर सारे होंगे, यानी कि ज़िद जो अपोजिट वर्ड होंगे वो भी तो ढेर सारे होंगे, यानी कि Alfaz के क्या है, azdad है, ढेर सारे अपोजिट वर्ड है, ठीक है। अब देखिए आप लोग के एग्ज़ाम में इतना आसान क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है कि बताइए आसमान का उल्टा यानी कि आसमान का ज़िद क्या होगा। ये तो बच्चा भी बता सकता है कि आसमान का ज़िद ज़मीन, सच का ज़िद तो झूठ, दिन का ज़िद तो रात, ठीक है, गर्म का ज़िद यानी कि उल्टा तो ठंडा। ये तो बच्चा बच्चा बता सकता है। लेकिन आप लोगों के एग्ज़ाम में ऐसा शब्द उठा कर देगा ना, ऐसा लफ्ज़ उठाएगा जिसका आप लोग ज़िद जानते ही ना हो, अपोजिट वर्ड जानते ही नहीं हो कि उसका अपोजिट वर्ड होगा क्या। जैसे कि मान लीजिए आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ दिया कि ज़मीर, ज़मीर का अपोजिट वर्ड क्या होगा, ज़मीर का ज़िद क्या होगा, और नीचे चार ऑप्शन दिए रहेंगे तो आप लोग को पता रहेगा तभी तो आप लोग बताएंगे। मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कि हकीकत का ज़िद क्या होगा, नीचे नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, आप लोगों को चुनना है कि हकीकत का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होगा, शीरी का ज़िद क्या होगा। तो बताइए शीरी का ज़िद क्या होता है। उसी तरीके से क्वेश्चन पूछ दीजिए, पूछ लिया मान लीजिए रहमत, रहमत का ज़िद क्या होगा, और उसके बाद से इब्तिदा का ज़िद क्या होगा, अमानत का ज़िद क्या होगा, हाजिर का ज़िद क्या होगा, मारूफ़ का ज़िद क्या होगा, नशीब का ज़िद क्या होगा। तो फिर आप लोगों को पता रहेगा तभी तो आप लोग बता पाएंगे ना। और वो ऐसा शब्द उठा कर देगा जिसका आप लोग ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड जानते ही ना हो। इसी वजह से वो सारे इम्पॉर्टेंट लफ्ज़ यानी कि वो सारे इम्पॉर्टेंट Alfaz जिससे आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं यहाँ पर लिख दी हूँ और उसका azdad भी लिख दी हूँ। और इन्हीं Alfaz aur azdad में से आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। ये जितना भी बोर्ड पर मैं ढेर सारे Alfaz को लिख दी हूँ ना और ढेर सारे azdad को लिख दी हूँ, ये सारे के सारे इम्पॉर्टेंट है आप लोग के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको मिस नहीं करना है। हर एक लफ्ज़ को मैं पढ़ पढ़ कर आप लोगों को बताऊंगी और आप लोग ध्यान से सुनिएगा। ये सारा का सारा जो है ना आप लोगों को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक तीन चार बार आप लोगों को रिपीट करना है, ताकि आप लोगों को एक तरह से माइंडसेट हो जाए कि हाँ इस लफ्ज़ का ये ज़िद होगा यानी कि ये अपोजिट वर्ड होगा, ताकि आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ करना है। चलिए एक एक करके मैं पढ़ती हूँ और आप लोग ध्यान से सुनिएगा और हर एक Alfaz का यानी कि हर एक लफ्ज़ का आप लोग ज़िद जो है ना ध्यान में रखिएगा कि हाँ इस लफ्ज़ का ये ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहला जो लफ्ज़ है वो है फ़तह। फ़तह का मतलब होता है जीत। ठीक है, अब फ़तह का उल्टा क्या होगा, मतलब कि अपोजिट वर्ड क्या होगा। फ़तह का मतलब होता है जीत, तो फ़तह का आप लोग हार नहीं लगा सकते हैं। ऑप्शन में हार भी दिया रहेगा लेकिन आप लोग हार नहीं लगाइएगा, ऑप्शन में दिया रहेगा शिकस्त। शिकस्त का मतलब होता है हार। फ़तह का मतलब जीत और शिकस्त का मतलब होता है हार। अगर आप क्वेश्चन पूछता कि जीत का ज़िद क्या होगा तब ऑप्शन में दिया रहता हार, तो उसको टिक करते। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछे कि फ़तह का ज़िद क्या होगा तब उस वक्त आप लोग हार नहीं लगाएंगे, बल्कि ऑप्शन में दिया रहेगा शिकस्त, उसको शिकस्त टिक करेंगे। ठीक है ना, तो फ़तह का अपोजिट वर्ड यानी कि ज़िद क्या होगा, शिकस्त यानी कि हार। उसी तरीके से सवाब का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड अजाब। तारीफ़ का तो तौहीन। तारीफ़ तो होती है तो सभी को बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, मतलब किसी भी इंसान की तारीफ़ हो, आप ही की तारीफ़ की जाए तो आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि मेरी तारीफ़ हो रही है। ठीक है, तो तारीफ़ का अपोजिट यानी कि ज़िद क्या होगा, तौहीन। उल्टा आपकी तौहीन कर दी जाए तो आप तो ऐसा मुंह बनाएंगे जैसे कि दूसरे सामने वाले इंसान से बर्दाश्त ही ना हो। ठीक है, तो तारीफ़ का अपोजिट वर्ड क्या होगा, तौहीन। उसी तरीके से आफ्ताब, आफ्ताब का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है महताब। जुल्म का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है रहम। हिज्र का अपोजिट, हिज्र का मतलब होता है जुदाई, ठीक है, तो हिज्र का अपोजिट वर्ड यानी कि ज़िद है विसाल। और कुफ्र का तो ईमान। लफ्ज़ का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड मानी। उसी तरीके से है यहाँ पर जिस्म, जिस्म का जो ज़िद है वो है रूह। तल्ख का मतलब होता है कड़वा और शीरी का मतलब होता है मीठा, ठीक है। तो तल्ख का आप यूँ कह सकते हैं ज़िद क्या होगा, शीरी। नशीब का फिराज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा गया है आप लोगों के एग्जाम में। क्वेश्चन पूछा जाता है कि नशीब का, ये रहे नशीब का, नशीब का ज़िद क्या होगा और ऑप्शन में दिया रहेगा फिराज, तो इसको धीरे से टिक कीजिएगा, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है नशीब फिराज वाला, ठीक है। मगरिब का क्या होगा तो मशरिक, ठीक है। हकीकत का मजाज, इब्न का बिंत, इब्न का मतलब होता है बेटा, सन ऑफ, और बिंत का मतलब होता है बेटी यानी कि डॉटर ऑफ, ठीक है। और उसी तरीके से होता है अबू का मतलब होता है, अबू का मतलब होता है फादर ऑफ यानी कि पिता, और उम का मतलब होता है मदर ऑफ, ठीक है, यानी कि माता, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान में रखिएगा इब्न का अपोजिट वर्ड क्या होगा तो बिंत, यानी कि इब्न का मतलब बेटा और बिंत का मतलब बेटी। और उसी तरीके से अगर क्वेश्चन पूछे कि अबू का ज़िद क्या होगा तो फिर ऑप्शन में दिया रहेगा उम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, शुमाल का ज़िद जुनूब, उसी तरीके से वीरान का ज़िद क्या होगा तो आबाद, सुकून का ज़िद तो हरकत, मारूफ का ज़िद तो मजहूल, मुफरद का ज़िद तो मुरक्कब, रहमत का ज़िद तो ज़हमत, जन्नत का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड जहन्नुम, जदीद का तो कदीम, जदीद और कदीम आप लोग जानते होंगे, कदीम का मतलब होता है पुराना और जदीद का मतलब होता है नया। आगाज़ का तो अंजाम, बहार का तो ख़िज़ा, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी इम्पोर्टेंट है, मतलब ये पूछा गया है बहुत बार, ये भी पूछा गया है, रहमत और ज़हमत वाला भी पूछा गया है। देखिए जो क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जो लफ्ज़ उठाकर आप लोग के एग्ज़ाम में पूछ दिया गया है कि हाँ इसका ज़िद क्या होगा और वो रिपीट हुआ है क्वेश्चन, वो मैं यहाँ पर देखिए बॉक्स में कर दे रही हूँ। ये क्वेश्चन पूछा गया है, जदीद कदीम वाला पूछा गया है, आगाज़ और अंजाम का भी पूछा गया है, आगाज़ का ज़िद क्या होगा तो अंजाम, और उसी तरीके से बहार का तो ख़िज़ा और नशीब का तो फ़िराज़, ये याद रखिएगा। तल्ख और शीरी वाला भी पूछा गया है कि तल्ख का ज़िद क्या होगा तो शीरी, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखिए अव्वल का आखिर ये भी पूछा गया है। उसके बाद से तुलू का क्या होगा ज़िद तो गुरूब, खुश्क का तर, ज़मीर का नज़ीर, रोशन का तारीक, रोशन मतलब रोशन है और तारीक का मतलब क्या होता है अंधेरा, ठीक है, रोशन का मतलब उजाला और तारीक का मतलब अंधेरा, तो ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसको भी मैं बॉक्स में डाल दे रही हूँ। ज़ाहिर का तो बातिन, इब्तदा का तो इंतहा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद से नूर का ज़िद क्या होगा, अपोजिट वर्ड, तो जुल्मत। उसी तरीके से यहाँ पर है पुख्ता का तो खाम, ऐब का हुनर, हाजिर का गायब, मुख्तसर का तवील। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मुख्तसर यानी कि शॉर्ट और तवील का मतलब लॉन्ग, ठीक है। आबादी का बयाबान, अमानत का ख़यानत, मोमिन का काफिर, इंसान का, ये तो बहुत आसान है, हैवान। तो ये सारे इम्पॉर्टेंट Alfaz थे जिसका azdad में आप लोगों को बता दी और इसी से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जी हाँ, मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि जितने भी लफ्ज़ मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिखी हूँ ना, इसी में से आप लोगों के एग्ज़ाम में कोई भी एक लफ्ज़ उठाकर क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि स्टार्टिंग से लेकर अंत तक आप लोग चार पांच बार ज़रूर रिपीट कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा इसको, ताकि हर एक लफ्ज़ का जो ज़िद है, अपोजिट वर्ड, वो आप लोग के माइंड में फिट हो जाए, मतलब कि ध्यान में आ जाए कि हाँ इस लफ्ज़ का ये अपोजिट वर्ड होगा, इस लफ्ज़ का ये ज़िद होगा, ठीक है। तो इसको आप लोग कोशिश करें कि हर रोज़ दो तीन बार मतलब रिवाइज़ कर लें, रिपीट कर लें, पढ़ लें, ताकि मतलब आप लोग भूलेंगे नहीं। हर एक लफ्ज़ का ज़िद जो है ना आप लोग के माइंड में हाँ ध्यान में रहेगा कि हाँ इसका ये ज़िद होगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है और आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो बस लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा कि हाँ चीज़ें समझ में आई है। और बस आप लोग इसके नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए, बहुत जल्द इसका नेक्स्ट वीडियो भी अपलोड होगा और जो भी अगला टॉपिक आप लोग को पढ़ाना होगा पढ़ाया जाएगा। लेकिन अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लीजिए। हालांकि इसका पीडीएफ भी जो है ना टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज़ उसका लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। और खैर यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैं चाहती हूँ कि आप लोग स्क्रीनशॉट लें या फिर पीडीएफ लें, जिस तरह से भी आप लोग कंटेंट अपने पास रख रहे हैं उसका रिवीजन करते रहें, आप अंडरलाइन करके हाईलाइट करके आप लोग रिवीजन करते रहें, ठीक है। तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसके साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और अगर आप पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो बस आप लोग को और कुछ नहीं करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और लाइक तो बस एक बार करना है, क्योंकि लाइक एक ही बार किया जाता है। और जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है ना। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।